Welcome back to our SolidWorks part design tutorial. आज की इस वीडियो में हम इस पार्ट को डिज़ाइन करेंगे। अब ये पार्ट बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है, इसमें हमारे पास कर्व और लाइंस हैं और जब हम ये पार्ट ड्रॉ करते हैं तो इसके स्केच को बनाना सबसे डिफिकल्ट होता है। क्यों? क्योंकि हमने इसमें डायमेंशंस और रिलेशंस दे के इसको स्केच को डिफाइन करना होता है। अब इस पार्ट को हम ड्रॉ करेंगे और इसका जो बेसिक फ्रंट व्यू है, अगर हम ड्राइंग में देखते हैं तो फ्रंट व्यू से ही हम स्टार्ट लेंगे। फ्रंट व्यू इसका सबसे बेस्ट है स्टार्ट करने के लिए। फ्रंट व्यू में हमने जब स्केच ड्रॉ कर लेना है उसको फिर डिफरेंट लेवल्स पे एक्सट्रूड करना है। तो फ्रंट व्यू को देखते हैं हम किस तरह ड्रॉ कर सकते हैं। फाइल न्यू पार्ट डिज़ाइन में चलते हैं। अब इसमें हमारे पास डिफरेंट कर्व्स और रिलेशंस आएंगे, तो इसमें मिस्टेक के चांसेस बहुत होते हैं। और सबसे पहली चीज़, जिस तरह मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था, हम कहाँ से स्टार्ट ले सकते हैं, अपना ओरिजिन यानी कहाँ पे डिफाइन करेंगे। अब इसका ओरिजिन हम सबसे बेस्ट है डिफाइन करें एग्जैक्टली इस पॉइंट पे। इस पॉइंट पे हम क्यों डिफाइन करेंगे? क्योंकि हमारे पास बहुत सारे फीचर्स इस पॉइंट से ओरिजिनेट हो रहे हैं। जिस तरह हमारे पास ये वाला फीचर भी इसी पॉइंट से ओरिजिनेट हो रहा है। और फिर फर्दर हम इस पार्ट को भी अगर, अगर इसकी हम सिमेट्री देखते हैं तो इसी पॉइंट के अबाउट है, तो इसी पॉइंट के अबाउट हम इसको मिरर भी कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, स्केच में चलते हैं और यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ फ्रंट प्लेन। फ्रंट प्लेन के लिए सबसे पहले मैं एक सर्कल ड्रॉ कर लेता हूँ। सर्कल की रिक्वायर्ड डायमेंशन दे देते हैं। रिक्वायर्ड डायमेंशन मैंने 30 एम एम रिक्वायर्ड डायमेंशन दे दी। उसके बाद चलते हैं लाइन कमांड सेलेक्ट करते हैं और समवेयर मैं इसी पॉइंट से स्टार्ट ले लेता हूँ, बाद में ट्रिम कर लेंगे। और इस पॉइंट पे एक मैं स्केच ड्रॉ करूँगा और यहाँ पे मैंने एक कर्व ड्रॉ करना है। कर्व को हम बेसिकली यहाँ से ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, अब मैं रिक्वायर्ड डायमेंशन दे देता हूँ। तो रिक्वायर्ड डायमेंशन अगर मैं देखता हूँ, इस लाइन की मेरे पास डायमेंशन आ जाएगी 20, ये मेरे पास हो जाएगी 21, क्योंकि थोड़ा सा हमारे पास नेक्स्ट हमने जो फीचर ड्रॉ करना है उसका हमारे पास डिस्टेंस यहाँ पे गिवन है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। टोटल डायमेंशन मेरे पास टॉप से यहाँ तक की जो डायमेंशन है दैट इज 31, और ये रेडियस उसके बाद डिफाइन कर लेते हैं। दिस रेडियस इज 35, और यहाँ पे मैं एक रिलेशन दे देता हूँ इन दोनों पॉइंट्स का मेक कोइंसिडेंट। अब ये वाले स्पेशली जब कर्व्स आप ड्रॉ कर रहे होंगे तो इस तरह के मिस्टेक के चांसेस हो सकते हैं। एक और मैं रिलेशन यहाँ पे दूंगा, इन दोनों पॉइंट्स का भी मेक हॉरिजॉन्टल। यहाँ पे हम फिलेट देते हैं, 7.5 मिलीमीटर मैंने फिलेट देना है इन पॉइंट्स को, क्लिक ओके। तो यहाँ पे अगर हम ड्राइंग में देखते हैं तो ये वाला डिस्टेंस हमारे पास 1 मिलीमीटर है, तो इसको हम 1 मिलीमीटर स्पेसिफाई करते हैं। अब हमारा हाफ जो स्केच है वो इस टाइम ड्रॉ हो चुका है। एक और हम चीज़ पहले ड्रॉ कर लेते हैं। उसके लिए मैं यहाँ पे ऑफसेट कमांड यूज़ करता हूँ। ऑफसेट एंटिटी में चलते हैं और 5 मिलीमीटर ऑफसेट डिस्टेंस पे मैंने एक कर्व ड्रॉ करना है। ये हम कर्व ड्रॉ कर लेते हैं।
और उसके बाद इसी पॉइंट पे यहाँ पे लाइन कमांड के ज़रिए समवेयर इस पॉइंट से मैंने स्टार्ट लेना है और यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। इनकी रिक्वायर्ड डायमेंशन दे देते हैं। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो हमारे पास डायमेंशन गिवन है that is 2 millimetre and that's it. और ये वाली लाइंस मैं ट्रिम कर देता हूँ। और फाइनली इस पॉइंट पे भी मैंने एक फिलेट देना है, जिस तरह ऊपर दिया था 7.5 मिलीमीटर का, तो यहाँ पे भी मैं फिलेट दे दूंगा। That's it, click okay. ये मेरा स्केच इस टाइम अभी तक कंप्लीट हो गया। अब मैं इसको मिरर कर सकता हूँ। कंट्रोल ए प्रेस करते हैं और ये वाला जो सर्कल है इसको डीसिलेक्ट कर लेते हैं और मिरर एंटिटीज़ को सिलेक्ट करते हैं, तो ये मेरा पार्ट जो है वो मिरर हो गया। अब यहाँ पे हम ट्रिम कमांड के ज़रिए ये वाली जो सर्कल्स हैं इनको भी ट्रिम कर देते हैं। That's it. आ, ये हमारे पास ब्लू हो गई हैं क्योंकि हमारे पास ये वाला जो रिलेशन है ये ख़त्म हो गया होगा। इसको मैं दोबारा दे देता हूँ एंड let's see कि ये मेरे पास ब्लैक हो गई। यस, ये मेरे पास ब्लैक हो गई। अब चलते हैं और इसी पार्ट के स्केच के दूसरी तरफ जो नीचे हमने ड्रॉ करना है इसको ड्रॉ करते हैं। तो लाइन कमांड सेलेक्ट करते हैं और समवेयर इस पॉइंट से एक लाइन ड्रॉ करते हैं और यहाँ पे हमने एक रेक्टेंगल ड्रॉ करना है और इस पॉइंट पे लाके क्लोज करेंगे। उसके बाद एक और लाइन मैंने टिल्टेड ड्रॉ करनी है समवेयर इस पॉइंट तक और इस तरह हम इसको क्लोज कर लेते हैं। अभी यहाँ पे हमारे पास एक फीचर है, ड्राइंग में हम देखते हैं तो यहाँ पे हमारे पास फीचर है, तो ये वाला फीचर हम डायरेक्टली फ्रंट व्यू को एक्सट्रूड करके नहीं ड्रॉ करेंगे, तो इसको हम बाद में ड्रॉ करेंगे। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे समवेयर इस तरह का एक लाइन फिलहाल ड्रॉ कर लिया। अब रिक्वायर्ड डायमेंशन दे देते हैं। तो रिक्वायर्ड डायमेंशन देना स्टार्ट करते हैं। इस पॉइंट की इस पॉइंट के साथ दैट इज़ 15 और इस लाइन की इस लाइन के साथ मेरे पास डायमेंशन आ जाएगी 20। उसके बाद इन दोनों लाइंस की dimension as per my drawing 48 और टोटल डायमेंशन मेरे पास गिवन है that is 90। Thickness that is 10 और इस लाइन का एंगल दैट इज 105 और यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो डिस्टेंस है vertical distance, total distance that is 51। तो ये मैं देख सकता हूँ मेरा स्केच इस टाइम कंप्लीटली डिफाइन है। अब चलते हैं और इसको एक्सट्रूड करना है। एक्सट्रूजन को भी हमने डिफरेंट लेवल्स पे एक्सट्रूड करना है। तो जरा एक्सट्रूजन इसकी देखते जाएं किस तरह हम करेंगे। फीचर्स में जाएंगे, एक्सट्रूडेड बॉस बेस, और सबसे पहले जो ये वाला नीचे वाला फीचर है इसको अलॉन्ग द मिड प्लेन में एक्सट्रूड करता हूँ और हमारे जो डायमेंशन है दैट इज 25, क्लिक ओके। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट मैं यहाँ पे अगेन स्केच सेलेक्ट करता हूँ, एक्सट्रूडेड बॉस बेस, और ये वाला जो स्केच है इसको मैंने मिड प्लेन में 6 मिलीमीटर एक्सट्रूड कर देना है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट मेरे पास अगेन इसी स्केच को सिलेक्ट करते हैं, एक्सट्रूडेड बॉस बेस। अब जरा देखें कौन सा मैंने स्केच सेलेक्ट करना है। मैं ये वाला सिलेक्ट कर रहा हूँ और इसको भी along the mid plane 25 millimetre, click okay. अब नेक्स्ट को देखते हैं। नेक्स्ट मेरे पास extruded boss base, और इसको मैंने किस तरह से एक्सट्रूड करना है ये वाला स्केच। तो इस स्केच की अगर मैं देखता हूँ तो मैंने यहाँ पे ऑफसेट डिस्टेंस देना है। ऑफसेट डिस्टेंस कितना देना है? ऑफसेट डिस्टेंस मेरे पास आ जाएगा 17 डिवाइड बाय 2, 8.5 मिलीमीटर। और ब्लाइंड एक्सट्रूजन कितनी देनी है? 4 मिलीमीटर। ये एग्जैक्टली इसके लाइन पे आ जाएगा। दैट्स इट। और इसी चीज़ को मैंने मिरर कर दें या डायरेक्टली जो है वो दोबारा से कर लें, तो मैं मिरर कर लेता हूँ, इसीलिए मेरा ओरिजिन यहाँ सेंटर पे है। मिरर में जाऊँगा और रिक्वायर्ड एंटिटी को सिलेक्ट करेंगे, क्लिक ओके, ये चीज़ मेरी मिरर हो गई एंड दैट्स इट। ये मेरा मेजर जो पोर्शन है इसका कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं और नेक्स्ट ये वाला हम स्केच किस तरह ड्रॉ कर सकते हैं, इसको ज़रा देखें किस तरह हमने ड्रॉ करना है। इसके लिए मैं यहाँ पे, अ, राइट प्लेन सेलेक्ट करता हूँ, स्केच में जाता हूँ, सर्कल कमांड, यहाँ पे रिक्वायर्ड सर्कल सेलेक्ट कर लेते हैं। रिक्वायर्ड इसकी अगर हम डायमेंशन देखते हैं दैट इज 15। अब इसको एक्सट्रूड किस तरह से करना है, features extruded boss base, without any adding any additional plane हम इसको एक्सट्रूड करेंगे। और यहाँ पे मैं जाता हूँ ऑफसेट डिस्टेंस, और ऑफसेट डिस्टेंस दे देते हैं। ऑफसेट डिस्टेंस मैंने 47 मिलीमीटर देना है ऑपोजिट डायरेक्शन में, और यहाँ पे एंड कंडीशन हम यूज़ कर सकते हैं, up to surface, this surface, click okay. ये हम देख सकते हैं मेरा ये वाला जो फीचर है ये ड्रॉ हो गया। अब इसी में एक होल भी है तो इसी को डायरेक्टली फेस सेलेक्ट करते हैं, सर्कल कमांड, और यहाँ पे मैंने इसकी डायमेंशन 7 मिलीमीटर इसकी डायमेंशन देंगे और थ्रू ऑल हम इसको एक्सट्रूजन कट दे देंगे, क्लिक ओके। ये मेरा जो है स्केच है इस टाइम कंप्लीट हो गया। ओके, उसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ होल्स ड्रॉ करने हैं। होल्स भी ज़रा थोड़े से हमारे पास ट्रिकी हैं क्योंकि इसमें थ्रेडेड होल्स हैं, तो ये वाला होल हम बाद में करते हैं, पहले ये आसान वाला कर लेते हैं। इस फेस को सिलेक्ट करते हैं, सर्कल कमांड, यहाँ पे दो सर्कल्स ड्रॉ कर लेते हैं। रिक्वायर्ड डायमेंशन, रिक्वायर्ड डायमेंशन हमारे पास अगर हम देखते हैं दैट इज 6.5। सिमिलरली इसको भी मैं 6.5 दे देता हूँ और उसके बाद रिक्वायर्ड डिस्टेंस स्पेसिफाई कर देते हैं। दोनों का डिस्टेंस मेरे पास 76.5 और एक होल का एक साइड के साथ डिस्टेंस स्पेसिफाई कर देते हैं दैट इज 6.75। और अभी भी ये ब्लू है तो इसका मतलब है इनका एक रिलेशन मिसिंग है, तो ओरिजिन के अबाउट में इनको, ये मेरे पास स्मार्ट डायमेंशन सेलेक्ट हो रही है, प्रेस एस्केप, इन तीनों पॉइंट्स को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे दे देना है make horizontal, features extruded cut through all end condition, click okay, that's it. अब चलते हैं और नेक्स्ट होल हमने किस तरह ड्रॉ करना है। होल के लिए हम यहाँ पे जाएंगे होल विजिट की कमांड में। अब हमने एक थ्रेडेड होल जाना है। अब मैं जरा ड्राइंग में पहले देख लेता हूँ इसको हम पढ़ते किस तरह हैं। तो यहाँ पे हमारे पास six by one, six by one का एक थ्रेडेड होल हमने क्रिएट करना है। तो इसकी अगर हम डायमेंशन देखते हैं तो डायमेंशन हमारे पास यहाँ पे टोटल इसकी डायमेंशन के बना 18 और 14 तक इसने थ्रेडेड पोर्शन में आना है। किस तरह ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे आपने ये वाला होल टाइप सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसमें हमारे पास स्ट्रेट टैप है, इसमें जो स्मॉल रेक्टेंगल हमें नजर आ रहा है ये हमारे पास थ्रेडेड पोर्शन है, बाकी हमारे पास नॉन थ्रेडेड पोर्शन है।
यहाँ पे रिक्वायर्ड सिक्स बाय वन आपने साइज सेलेक्ट कर लेना है, एंड कंडीशन ब्लाइंड रखनी है और यहाँ पे सबसे पहले हमने टोटल इसकी डायमेंशन देनी है 18 और उसके बाद हमने नेक्स्ट डायमेंशन देनी है जहां तक थ्रेड्स आ रहे हैं 14। उसके बाद चले जाएंगे पोजीशन में, रिक्वायर्ड फेस सेलेक्ट करेंगे और इनको रिक्वायर्ड पोजीशन पे हम प्लेस कर देंगे। स्मार्ट डायमेंशन में चलते हैं, स्मार्ट डायमेंशन में जाएंगे और यहाँ पे डिस्टेंस दैट इज़ 50 और इनको मैंने मिडल में रखना है तो एक का मैं डिस्टेंस 25 स्पेसिफाई कर देता हूँ। एंड जस्ट मेक श्योर कि ये तीनों पॉइंट्स अलाइंग है वर्टिकल, रिलेशन दे देंगे, make vertical and that's it. ये मेरे पास होल्स यहाँ पे ड्रॉ हो गए हैं। फाइनली हमने कुछ पॉइंट्स को, कुछ एजेस को फिलेट करना है, तो फिलेट कमांड में चलते हैं और यहाँ पे सबसे पहले 4 मिलीमीटर ये वाले जो एजेस हैं इनको मैं फिलेट कर लेता हूँ। ये फेस सेलेक्ट हो रहा है, जस्ट मेक श्योर के रिक्वायर्ड एज ही सिलेक्ट हो, क्लिक ओके। उसके बाद मैंने टू टू मिलीमीटर के बाकी फिलेट्स देने हैं तो उनको भी हम दे देते हैं। फिलेट में जाते हैं 2 और रिक्वायर्ड हमने जो एजेस हैं ये वाला एज, ऊपर वाला सारा एज और ये वाले जो एजेस हैं इनको सिलेक्ट कर लेना है। That's it, click okay. ये मेरा पार्ट जो है वो कंप्लीट है। तो फाइनली इसको मैं अपीयरेंस दे देता हूँ, स्टील की मैं अपीयरेंस दे दूंगा। और एक मैंने यहाँ पे फिलेट यहाँ पे भी इस पॉइंट पे इस एज पे देना है 2 मिलीमीटर का। इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं इस एज पे और सिमिलरली इस एज को भी मैंने सिलेक्ट करना है, क्लिक ओके। अब ये मेरा पार्ट इस टाइम कंप्लीट है। स्टिल इस पार्ट को बनाते हुए अगर कोई क्वेश्चन आपका तो इसी वीडियो को कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thanks for watching this video.